नमस्कार दोस्तों, insurancetechnical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस की जानकारी इंश्योरेंस प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। दोस्तों, आज की चर्चा का विषय है LIC की नई पॉलिसी, जिसे LIC ने 23 जून 2023 को मार्केट में लाया है। इस पॉलिसी का नाम है धन वृद्धि और इसका टेबल नंबर है 869, 869। LIC का धन वृद्धि प्लान एक सिंगल प्रीमियम इंडोमेंट प्लान है, यानी कि यह एक ऐसी पॉलिसी है जिसे आप अपनों को गिफ्ट में दे सकते हैं, क्योंकि इस पॉलिसी में प्रीमियम सिर्फ एक बार पॉलिसी लेते समय भरना होता है। LIC के धन वृद्धि प्लान की खास बात यह है कि इसमें गारंटेड एडिशन है, जिसके कारण इसकी मैच्योरिटी फिक्स्ड मैच्योरिटी है। मतलब पॉलिसी लेते समय ही आपको पता होगा कि आपको कितने की मैच्योरिटी मिलेगी। गारंटेड एडिशन कितना मिलेगा आप उसे इस टेबल में देख सकते हैं। यह रेट प्रति हजार है। आप देख सकते हैं गारंटेड एडिशन पच्चीस रुपए प्रति हजार से लेकर पचहत्तर रुपए प्रति हजार तक है। आपकी पॉलिसी में गारंटेड एडिशन कितना मिलेगा यह इस बात पर निर्भर करता है कि आपने कितने का सम इंश्योर्ड लिया है, आपने सम इंश्योर्ड के लिए कौन सा ऑप्शन चुना है और आपने पॉलिसी पीरियड कितने का लिया है। इस पॉलिसी में समझने की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है वह है लाइफ कवर के ऑप्शन। धन वृद्धि पॉलिसी में लाइफ कवर के दो ऑप्शन है, जिसमें से किसी एक का चुनाव आपको पॉलिसी लेते समय करना होगा और उसी के अनुसार आपको लाइफ का कवर मिलेगा। पहला ऑप्शन है 1.25 टाइम्स ऑफ सिंगल प्रीमियम, मतलब आप जितने का सिंगल प्रीमियम पे करेंगे उसका 1.25 टाइम्स लाइफ कवर मिलेगा। यदि आपने सिंगल प्रीमियम 5 लाख का पे किया तो उसका 1.25 टाइम लाइफ कवर मिलेगी, यानी कि छह लाख पच्चीस हजार रुपए, और 10 लाख का सिंगल प्रीमियम पे किया तो लाइफ की कवर बारह लाख पचास हजार रुपए की मिलेगी। दूसरा ऑप्शन है 10 टाइम्स ऑफ सिंगल प्रीमियम, यानी कि सिंगल प्रीमियम का 10 गुना। यदि आपने सिंगल प्रीमियम 5 लाख का भरा तो लाइफ की कवर 50 लाख की मिलेगी। आपको कौन सा ऑप्शन चुनना चाहिए यह आपकी जरूरत पर निर्भर करता है। यदि आप इनकम टैक्स सेविंग के पर्पज से इस पॉलिसी को लेंगे तो आपको ऑप्शन 2 अपने लिए चुनना चाहिए, जो कि आपके लिए एक सही विकल्प होगा। यदि इनकम टैक्स का सेविंग आपकी प्रायोरिटी नहीं है, आपको लाइफ की कवरेज कम चाहिए, ज्यादा का रिटर्न चाहिए, तो आपको ऑप्शन 1 लेना चाहिए। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस पॉलिसी को लेने के लिए आवश्यक मापदंड और उसकी शर्तों के बारे में। इस पॉलिसी के अंतर्गत 3 पॉलिसी पीरियड उपलब्ध हैं। पहला 10 इयर्स, दूसरा 15 इयर्स और तीसरा 18 इयर्स का है। पॉलिसी लेने के लिए मिनिमम एज 10 इयर्स के पॉलिसी पीरियड के लिए 8 इयर्स है, 15 इयर्स के पॉलिसी पीरियड के लिए 3 इयर्स है और 18 इयर्स के पॉलिसी टर्म के लिए 90 डेज है। और यह दोनों ऑप्शंस के लिए सेम है। पॉलिसी लेने के लिए जो मैक्सिमम एज है दोनों ऑप्शंस के लिए अलग-अलग है। ऑप्शन 1 के तीनों पॉलिसी पीरियड के लिए 60 वर्ष है और ऑप्शन टू के 10 वर्ष के पॉलिसी पीरियड के लिए 40 वर्ष है, 15 वर्ष के पॉलिसी पीरियड के लिए 35 वर्ष है और 18 वर्ष के पॉलिसी पीरियड के लिए 32 वर्ष है। मैक्सिमम एज एट मैच्योरिटी यानी कि ऑप्शन एक के लिए मैक्सिमम एज एट मैच्योरिटी 78 वर्ष है और ऑप्शन टू के लिए 50 वर्ष है। मिनिमम सम इंश्योर्ड, धन वृद्धि पॉलिसी लेने के लिए मिनिमम सम इंश्योर्ड एक लाख पच्चीस हजार रुपए का है। मैक्सिमम सम इंश्योर्ड की कोई लिमिट नहीं है। कमेंसमेंट ऑफ रिस्क, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है इस पॉलिसी के लिए, क्योंकि यह पॉलिसी बच्चे की लाइफ को भी कवर करती है, तो इसे समझना बहुत ही जरूरी है। यदि यह पॉलिसी आप अपने बच्चे के नाम पर लेते हैं तो रिस्क की कवरेज कब शुरू होती है। यदि बच्चे की उम्र आठ वर्ष या इससे अधिक है तो पॉलिसी लेते ही रिस्क की कवरेज शुरू हो जाएगी। यदि बच्चे की उम्र आठ वर्ष से कम है तो बच्चे की उम्र आठ वर्ष पूरी हो जाए या पॉलिसी के दो वर्ष पूरे हो जाए, दोनों में से जो जल्दी होगा रिस्क की कवरेज वहां से शुरू हो जाएगी। मतलब यदि बच्चे की उम्र सात वर्ष है तो आठ वर्ष पूरे होने पर कवरेज शुरू हो जाएगी और यदि बच्चे की उम्र दो वर्ष है तो पॉलिसी लेने के दो वर्ष बाद, मतलब बच्चे की उम्र जब चार वर्ष पूरी होगी तो कवरेज शुरू हो जाएगी। सरेंडर ऑफ पॉलिसी, इस पॉलिसी को लेने के बाद पैसे की जरूरत पड़ने पर आप इसे कभी भी सरेंडर कर सकते हैं। लोन फैसिलिटी, इस पॉलिसी के अंतर्गत लोन की सुविधा पॉलिसी लेने के तीन महीने बाद उपलब्ध हो जाती है। आइए इस पॉलिसी को एक उदाहरण के साथ समझते हैं। मिस्टर कनक, जिनकी उम्र 40 वर्ष है, LIC के धन वृद्धि पॉलिसी को लेते हैं और जिसका सम इंश्योर्ड 10 लाख रुपए है। पॉलिसी टर्म के रूप में उन्होंने 15 वर्ष का चुनाव किया है। उन्होंने ऑप्शन वन का चुनाव किया जिसमें सिंगल प्रीमियम के 1.25 टाइम्स की लाइफ कवर होती है। तो मिस्टर कनक को आठ लाख तिरसठ हजार आठ सौ रुपए का सिंगल प्रीमियम पे करना होगा और इसके अंतर्गत उनको 10 लाख की लाइफ की कवर मिलेगी। जब पॉलिसी के 15 वर्ष पूरे हो जाएंगे तो इस पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाएगी। मैच्योरिटी के रूप में मिस्टर कनक को सबसे पहले पॉलिसी का सम इंश्योर्ड जो कि 10 लाख रुपए है वह और साथ में गारंटेड एडिशन मिलेगा और टोटल इक्कीस लाख पच्चीस हजार रुपए मिस्टर कनक को मिलेंगे। अब बात आती है इस पॉलिसी में मिस्टर कनक को रिटर्न कितने परसेंट का मिला, तो उन्हें 6.18% का रिटर्न मिला है। डेथ के केस में नॉमिनी को डेथ बेनिफिट का भुगतान होगा। नॉमिनी को कम से कम पॉलिसी का सम इंश्योर्ड जो कि 10 लाख रुपए है वह जरूर मिलेगा और साथ में गारंटेड एडिशन भी मिलेगा। गारंटेड एडिशन पचहत्तर हजार रुपए प्रति साल के हिसाब से मिलेगा। मतलब गारंटेड एडिशन का अमाउंट इस बात पर निर्भर करेगा कि पॉलिसी कितने वर्षों तक चली है। पॉलिसी जितने ज्यादा वर्ष तक चलेगी गारंटेड एडिशन का अमाउंट उतना ही ज्यादा होगा। और आप 10 लाख के सम इंश्योर्ड और 15 वर्ष के पॉलिसी पीरियड का ऑप्शन वन का 10 वर्ष से लेकर 60 वर्ष तक के व्यक्ति का प्रीमियम, मैच्योरिटी और इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न यानी कि आईआरआर यानी कि कितने परसेंट का रिटर्न मिला उसे आप यहां देख सकते हैं। आप 10 लाख के सम इंश्योर्ड के दोनों ऑप्शन के लिए 10 वर्ष से लेकर 60 वर्ष तक के व्यक्ति के 10 वर्ष, 15 वर्ष और 18 वर्ष के पॉलिसी पीरियड का प्रीमियम और मैच्योरिटी यहां देख सकते हैं। इस टेबल के माध्यम से आप अपने प्रीमियम और मैच्योरिटी का अंदाजा लगा सकते हैं। तो यह थी LIC के dhan vriddhi policy की जानकारी। यदि आपके पास कोई सवाल है या सुझाव है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखें। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें। और सबसे महत्वपूर्ण, यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दें और ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।